टेक नाश्शी पिर नमुष्य मंत्री घुबाश्यूर्ण प्रैहं सताथ पर नियुष्य मंत्री पश्यपद्ध प्रण वीत मे क्या समर्थ है यान मुष्य मंत्री बने शिर्देश कि इस तरफ कार के गिरने पर बोले सियें बढ़ेल वाज वकल लगाय लोग जंतितनी अत्याकारों शुसेना की सरकार गिराने की भाजपत ये तोची समझी साथ हुआ कि महाराष्ट में कॉंग्रेस की संग्रेशन संग ने कलेक्टर को पाउपा ग्यापन की काम का तोड़ आंदोलन कर रहे करमचारी और शुजारपूर में उदयपूर हट्याकान को लेकर बच्वंदल कारे करता हूँ हुए नमस्कार खबर भारत में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ जुनित और अब तक की सबसे बड़ी खबर की शुहात करते हैं महराष्टे महराष्ट से जहां पर एकनात श्रि शिन दे महराष्ट के नए मुख्यमंतरी पत की शपत ले ली है उन्होंने गुरुआर शाम पर médico शाम करीब साड़े साथ बजे मुख्यमंतरी प्र महराष्ट के 20 मुख्यमंतरी बने हैं फरनवीच और शििंदे की राजजपाल भगत सिंह कोशियारी से मुलाकात के बाद के नेत्रत्व वाले बागी शियुसेना विधाकों के समर्थन से फरनवीस तीसरी बार मुख्यमंत्री पत की शपत लेंगे पिछले दिनों शिंदे ने शियुसेना में बगावत की थी करीब दो हफ़ते तक चले स्यासी संकत के बाद बद्वार की रात को शियुसेना प्रमुक उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री पत से स्तीफा दे दिया ठाकरे सरकार में कॉंग्रेस के साथ शरत पवार की पार्टी न्सीपी भी शामिल थी इस भी शिंदे अपने समर्थक विधाकों के साथ गोहाती से गोवा पहुँचे यहां उन्होंने रात गुजारने के बाद मुंबई आए शिंदे ने देवेंद्र फरनवीज से मुलाकात की इसके बाद अन्य वरिष्ट निताओं के साथ शिंदे और फरनवीज राजभवन गए यहां उन्होंने सरकार बनाने का दावा पेश किया महराश्ट में कई दिनों से चल रहें स्यासी उठापटक के बाद आखिरकाश उसेना की सरकार गिर गई इस मुद्दे पर 36 गड़ के मुख्यमत्री भूपेश बकेल ने बीजेपी पर वार करते वे इसे बीजेपी की रणनेती बताया और कहा कि भाजपा विपक्ष की सरकार को बरदाश्ट नहीं कर पा रही है और उसे सत्ता से गिराद देने के तमाम हतकंडे अपना रही है तंत्र की हत्या करने की गतिविदी है अब हाथी जनता पार्टी भूपक्ष को बरदास्त नहीं कर पा रही है और इसकारां से किसी भी काम दाम दंड़ेद के माध्यम से तो सरकार बिराने में लगे थे और उसमें उनको सफलता मिली लेकिन भारती जनता पार्टी जो सिपा दिया भाजपा अब भाजपा असली चेहरा आप सामने आया कि वो क्या उन्होंने खेल खेला उसके असर क्या हुआ रिजल्ट क्या है और इस कारण से भारती जनता पार्टी हर इस तरफ पर लगे ही है कि विपक्षिक राजिस्थान के उदर पुर्वे हुए हत्याका पूरे देश में हिंदू संगतनों द्वारा प्रदेशन कर आरोपियों को फांसी देनी की मांग की जा रही है तो वहीं बेरागड के चंचल चोरहे पर बज़रंग दलने विरोध प्रदरशन क्या और आतंकवात का पुतला जलाया साथ ही हत्याकान से जुड़े आरोपियो को फासी देने की मांग की कर देख रहे हैं कि इस देश के अंदर एक नहीं दो दो जुमेट की नमाच के बाद में इस देश के शानती प्रिये लोगों के द्वारा जुमेट की नमाच करने के बाद बहार में निकलते हैं और देश में शांती विवस्ता समालते हैं शांती विवस्ता इस्ताबित करते हैं देश में कई प्रदेशों के अंदर दंगे होते हैं इन दंगों के बीचे कौन है और जुमेकी नमाज के बाद ऐसी कौन सी कट्टर बनती ताकते हैं कि उन मिधान को चुनोती देते हुए देश की चुनी हुई सरकारों को चुनोती देते हुए देश के प्रधान मंतरी को वीडियो कॉल करके सीधी चुनोती देते हुए एसे गड़्डारों के दौरा राजस्थान के उदेपुर जिले में हिंदू यूबक कनया लाल की निर्मम तरी परशाशन डर जाए संवी दान की दौई देते हैं दिखाने के लिए लेकिन संवीदान में उनकी कोई आस्था नहीं गिंगे बजरंगदल के दौरा पूरे देशवर के अंदर आज के दिन चिला केंद्रों पर प्रदर्शन हो रहे हम केंद्र की सरकार से मांग करते हैं कि बहां कनईया लाल के हत्यारों को फांसी के तक्ते तक पहुंचाए साथ ही एसे हिंदू परिवारों को एसे हिंदू यूबकों को चिन्नित करके उनकी सुरक्षा मुआया उनको कराए या मांग बजरंगदल करता है उसाथ ही हम ऐसी कट्टर इसलामिक जिहादी मानसिक्ता के लोगों को यह चेतावनी भी देते हैं कि बजरंगदल यदी सड़कों पर आकर के सीधी कारवाई करना चालू कर देगा उदाइपुर के कनहिया लाल तेली हत्या कांड पर तेली साहु समाज ने नरसिंगड़ में आकरोश जताया और आरोपियों को फांसी की सजा देने और संपत्ती कुरकी की मांग को लेकर नारेवाजी की साती राष्टपती और राज़पाल के नाम तेसिलदार प्रकाश चंद्र पांडे को ग्या पांसोपा इस दोरान साहु समाज धक्ष अर्विंद साहु सहित बड़ी संख्या में कारे करता मौजूद रहे लंबे इतिजार के बाद हो रहे बागली नगरी निकाय चुनाव में लगातार सुर्ख्यां बनी हुई इस बार पारशद ही नगर पाली का धक्ष को चुनेंगे तो वहीं कई बागी निता अपनी ही पार्टी के परत्याश्यों को टक कर दे रहे हैं बागली नगर परिशत में लगभग 7500 मद दाता हैं साती अधक्ष पद महीला के लिए आरक्षित है आपको बता दे कि बागली पूर्व मुख्यमंत्री के लाश जोशी का नगर है और भाजपा का गड़ माना जाता है गाजपा के लिए कापी चुनोती भरे हैं इसलिए इस बार ये चुनाओ जो बाहजपा के लिए काफी चुनोती भरे हैं हलाकि अभी देखना यह है कि इस बार जो पारसत दोरा जो अज्जेक्स का चेयन किया जाएगा उसमें किसे जित मिलती है और किसकी परिसत बनती है यह तो समय पर पता चलेगा लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो नगर परिसत चुनाओ को लेकर बागली में काती हलचल दंते वाड़ा और सुकमा जलेकी सीमय पर कुछ दुनों से लगतार नकसलियों और जवानों के बीच मुझभेड हो रही है बता दे कि कटे कल्यार थाने अंतरगत यह मुझभेड हो रही है जिसमें दोनों और से गोली बारी हो रही है मौके पर CRPF और DRG के जवान इन नकस रहते हैं भवन निर्मान की अनुमती दे कर उनके स्वामित्व वाले निर्धन परिवार को रहत देंगे वहीं सडकों पर घुम रही गो माता के लिए गोशाला भी बनवाई जाएगी तो नगर निगम ने हमारी सरकार में नजूल की बाधिता सवाफ करने का नोटिफिकेशन जारी हो गया वो लिटर कलेक्टर को लांके दे दिया लेकिन आज तक बिनागरी को राज में दे ये तो अपराजिक प्रगण लगाए जाना जाना जी कलेक्टर हो गया नगर निकर जो पिछली प्रदेर के ज़कार में नजूँ नगी बाधिता कमा की क्यों बाधिता गूला उट निकर भारती जनता पार्टी हो अपने आउबल ने स्वाफ अतम पुर्टुका है जगे जगे पिछनाचार के पेसे से अरनाटा हो गोवा हो मजबलेश हो, महरास्ट्रा हो, ये देट्टाचार के पईसे से भिषायकों को खरीद फरोप्त करके लोगतर की हंत्या करना है, देश को जन्ता सारी बाते खुड़ी आंगों से देख रही है, लोगतर की हंत्यारों को आने वाजे सोज़ाज 222 में जन्ता माफ करेगी, कांगर में TI खुदकुशी मामले की जांच लगातार जारी है, पुलिस ने TI के मोबाइल को जांच का हिस्सा बना दिया है, कॉल रिकॉर्डिंग को जांच का आधार माना जा रहा है, जिस महिला SI के साथ TI का विबाद हुआ था, उससे भी पूछ ताच की जा रही है, पुलिस यह ज निगाहें मुखत और कर या आगे का जो घटना करम है, उसकी दीसा बहुत हट तक TI के जो मोबाइल की जानकारियां है, जो प्रष्टियां उसके अधार को रखता है होगा, कि क्या उनको किसे ने कोई धंकी दी थी, कोई और ऐसे तक से थे जो उनको मानसी कुरूप से तना रस्त किये हुए थे, या महिला एक जिसका आप पूछ रहे हैं, उसके बारे में भी अगर कुछ ऐसी दोनों के बीचे में कुछ ऐसा संबाद हुआ, जिसने इसी प्रसितियां पैदा की, इन सारे मुद्दों के बारे में पुलिस फॉरेंसिक रिपोर्ट आने के बाद, और पूरे को फॉरेंसिक टीम के पास भेजा गया है, फॉरेंसिक टीम उसको आगे की, जो जनकारी होगी, पूलिस के साथ परदान करेगी, उसके बाद इस इन्वेस्टिगेशन की अंतिम दीसा टै हो पाएगी। कि मैं उस और ज्यादर धान भी नहीं देता हूँ, ओवेसी के मध्यप्रदेश दोरे पर कहा, कि ये सबी जानते हैं कि ओवेसी किसको लाब पहुंचाना चाहते हैं, इस दोरान उन्होंने सीम शिवराज पर भी पलटवार किया, और कहा कि मैं सीम शिवराज को कहना चाहता ह कि वो एक मंच में मेरे साथ आजाएं, मैं बता दूँगा कि 15 महने के सरकार में हमने क्या किया, और वो हिसाब दें अपनी 18 साल की सरकार का के इन बता है, वो देखुर अपने मदेख्रेश का एक महान में बता है, यहां आपको यहां की समस्यां का मैं परिचय गूँँ उसकी आभिश्यक्ता है, आप सब जान के रहे, पर दुख पने इस गाच का है, कि स्मार्ट सेखी, किस बिकार से एक माध्यम बन दिया, कि वर जबर्फुर की पात्वी एक पुरे पदेश की, एक मात्यम बन दिया गृष्टाचा के, आज जो गृष्टाचा के रहे, स्मार्ट सेखी के नाम पननातर हो, शिंग्राव यह मितासाजर मिताखर अलगाए, अमिता मितादर न सब्दोगे, यहां जाहू, शिंग्राव उनकी रेकॉणिंग बताते हैं, कहिं कार की मैं उसको सिंवापुर बना दूगा, कहिं का सिंवाणी से कार की मैं एसे रिंगोर बना दूगा और क्या हाला? तब परिके सुनाते, क्या हाला? Smart City एक एक आपराशिक पन गे है कल जी बात आपने लेटी विस्कों कहते है Smart City Smart City की लिए हमें चाहिए विजन शिंद्राइट दी सोटे Smart City Television से बन जाएए जूट से बन जाएए गोष्णाव से बन जाएए Smart City की लिए एक सोच चाहिए आज जबेपुर की आवादी भेड़ेंगे जस्कार देने की आवादी थी जस्कार बाद की आवादी होगी और जस्कार बाद की जबेपुर भेपाए ना उस आवादी को चाहिए अगर आज की दिन पीवे से पानी की समझते है नाजियों की, फ्रेलिंची, पार्चिंची, सरग्ची, हमारे नर्मदाग मर्या की गंशींची, तो दस साइब आज अपना जबरपूर की आ रहेता है। अगर हम वे मिलों के ना देखें तो जबर पूर का भगिषय क्या होगा। मैं तो कहता हूं 10 साल की विवजना मनाए, 2012 की 2023 की हम विवजना मनाए। और तब त्य करें की हम 2012 की बच्या करेंगे, 2013 की बच्या करेंगे। इसको चैरिंग केपैसिटी जब मैं परहला मंत्री था मैंने विलाजिक दिल्ली में बड़े बड़े शेलों में की चैरिंग कपैसिटी चीज़ करी जाए 36 गड़ के हस्देव अरण अंदोलन को अब मशूर समाच सेवी का और परेवरन विद मेगा पाटकर का समर्थन मिल गया है बतादे कि मेगा इन दिनों 36 गड़ प्रवात पर है वहीं मेगा ने प्रेस कांफरेंस में कहा कि ऐसे खनन का कैसे समर्थन किया जा सकता है जो प्रकरती पर आधारित आदिवासियों के अस्तित्व के खिलाफ हो उन्हों ने कहा कि कॉंग्रेस के शासनकाल में ही वराधिकार कानून पेसा बना लेकिन कॉंग्रेस की भूपेश सरकार ही इसका पालन नहीं कर रही है मेगा पाटकर ने कहा कि इस खनन से परेवरन का विनाश संभाव है और हम इस खनन का विरोध करते हैं जान के चौखट में लाया जाए और कानूनी प्रक्रिया हो उसमें धांदली नहीं हो ब्रश्टाचार नहीं हो अत्याचार नहीं हो और आदिवासी जैसे प्रकृती निर्भर समुदायों का विस्थापन और उससे अडानी अंबादी जैसे को करोडपती और अबजाधीश ब से हुए हैं और जहां आज जो हरा अच्छादन खड़ा है वही देश और दुनिया के मानव जाती को बचाने का एक अत्ती महत्वपूर्ण संसादन है जहां कि जमीन आज अन्न दाताओं के द्वारा हमारी अन्न सुरक्षा देश के गरीबों की भी निश्चित कर रही है औ और जहां हस्देव बांगो जैसा जलाशे तो बना गया लेकिन उन नदियों के जला जलग्रहन शेत्र में अगर इस प्रकार की कटाई होती है तो जो हकिकत नर्मदा की है सरदार सरोबर बांध उंचा कर दिया मोधी जी ने लेकिन नर्मदा का पानी कम कम होते हुए इतना प्रदूशित है कि पीने लायक नहीं ये स्थिती हो जाएगी ये हजदेव अरण्य के एक शेत्र में रहने वाले हर गाउं की ग्राम सभा कह रही है लेकिन उनके प्रस्ताव को पलट कर जूटे प्रस्ताव लाना हमें मनजूर नहीं है वो पेशा कानून और वना अधिकार का जो कॉंग्रेस के नेत्रुत्व में यूपीय सरकार नहीं लाया था लाये थे उनकी ही उनका ही उल्लंगन जो हो रहा है वो हमें बगेल सरकार से अपिक्षा नहीं थी लेकिन आज ऐसी स्थिती आई है इसलिए जना अंदूलर ग्रहमत्री नरुत्तम विशा ने एक बार फि आम ही जनता को कंफ्यूज करना है महराष्ट में जो सरकार गिरी वो कॉंग्रेस की संगती का नतीजा है पहली बार हिंदूत्व के नाम पर सरकार ग्री है संजय राउत कह रहे थे कि विधैक अगवा हो गये हैं वह भूल गए कि वह अगवा नहीं भगवा हो गये है देखिए विजन और टेली विजन की बात नहीं कमला जी सिर्फ कंफ्यूजन के लिए हैं यह लगातार कंफ्यूजन पैदा करना करमचारियों में व्यापारियों में बेरोजगारों में इसानों में यही इनकी राजनीत का मूल मोटिव है कन्फूजन करो और आगे बढ़ो कन्फूजन नात हो गए हो देखो कदली सीप भुजंग मुक स्वातिये गुंतीन और जैसी संगत बैठिये तैसोई फल दे कांग्रेस की संगती जहां जहां हुई है आप वहां वहां ये विसंगती देखिये इसलिए विद्वानों ने कहा है कि आहिफन गए तो बिस बने कदली गए कपूर और सीप गए मुक्ता बने संगत को फलसूद अखलेस यादव संपर्क में आए साफ तेजस्वी संपर्क में आए साफ उदव संपर्क में आए पार्टी साफ हो गए ये संगत का प्रवाव है कांग्रेस की कोले की तरह काम कर रही है उदाइपुर में कनहय लाल टेलर की हत्या को लेकर शुजालपुर में भी काफी आख्रोश देखने को बिला जहां विश्व हिंदू परिशाद बजड़ंगदल कारे करताओं ने रोक लिया हनुमान मंदिर से रेली निकाली और हत्यारों के खलाफ जमकर नारे बाजी करते वे पुतला देहन किया और इसके बात SDM सतेंदर सिंग को राष्टपती के नाम ग्यापन सोपा जिसमें आरोपियों को जल्द फासी देने की माग की गई साथी राजिस्थान की कॉंग्रिस सरकार से इस्तीफ है और वहां राष्टपती शासन लगाने की माग की गई यह तो राइस्थान के अंदर इंडों पर आये दिन अत्याचार हो रहे अभी का मामला है वहने देखा है कनिया जी के साथ में उनकी दुकान में कुछ जिहाद ही गए तो जिहाद ही ने जाके सीरिया कानून के तहरे के उनका गळारेट के उनकी हत्या कर दी और पुरे हिंडु समाज को जूड़े भीज के डराने का मेसेज गया और यह चेलेंग्ट आगा राइश्थांड के अँदर लग el 2018 स्योग को 16ज़ाना चीए दो एससे बावरकियों को सबक सीखाने का और अच्य एकू समाज जानता तो गुता है कि राजस्तान वुदैपूट में जो प्रिशन साथ्या की गए थी इसके विरूद में बजरणगर और विस्विजृ ऑपरिसाथी लिलाएट काई साज़ापूब और सुधाल्पूपक नेमेटर के विरूद में जयापर सोपा है पुलिस बल के जवानों ने जोबट छेत्रे के समवेदन शील छेत्रों में फ्लेगमार्च निकाला और भाय मुप्त होकर मतदान करने का संदेश दिया SDM देव की नंदन सिंग, SDOP नीरज नाम दियु के नेत्रतु में मतदान केंदरों तथा स्ट्रोंग रूम का लगातार भ्रामन किया जा रहा है पुलिस शांती पुन चुनाव के लिए इस्थाने लोगों से समवाद भी कर रही है वहीं SDOP नीरज नाम दियु ने कहा कि शांती पुन धंक से चुनाव संपन्द करवाना उनकी प्रात्मिक ताहित पुलिस लगातार छेत्रों में फ्लेग मार्च कर रही है चुनाव के दोरान असामाजिक दस्मों पर पुलिस की कड़ी नजर है और दोशी पाए जाने वाले लोगों को बख्षा नहीं जाएगा जैसे की विदित है आगामी एक साथ 2022 को त्रिस्तरी ये पंचाय चुनाव के दुती चरम में चुनाव जोबर विकास खंड के अंतरकत होने वाले हैं जिसकी तैयारिया आज मैंने रजजी हमने मिलकर करी तैयारियों की समिक्षा की और कस्वे में तथा सम्मेदंसील छेत्रों में फ्लैग मार्च के माध्यम से लोगों को जावरुक किया गया ताकि हमारी जो चुनाव है वो सांतिपूर तरीके से संपन हो सके इस दोरान इस्ट्रॉम का भी निरिक्षा किया गया वहां की तैयारियों की भी समिक्षा की गई है कल सभी को साथ बजे स्ट्रॉम ने बुलाया गया है और वहीं से मद्दान दलों को अपने अपने बूथों पे भेजा जाएगा लगातार हमारी पुलिस सेक्टर मुबाइल, सेक्टर मजिस्टेट सही तुरूप से भ्रमन कर रहे हैं और सभी जो हामजन हैं जिस जिस छेत्र में बूटे होने वाली है सबी से सांती पूर्ण मद्दान करने की अपील की गई है फिलाल इस बुलिटिन में मेरे साथ इतना ही लेकिन बने रहे रहे हैं खबर भारत के खाथ नमस्कार